नमस्कार, मेरा नाम है ईशा भंडारी और आप देख रहे हैं Vocal News Shahdol. एक जिले के अधिकारी का क्या काम होता है आखिरकार, लेकिन जब यही अधिकारी गफलत करने वाले हों तो क्या वो लोगों का की हरकत पर ध्यान दे पाएंगे? एक अधिकारी का काम होता है कि जिले को आगे लेकर के चलना, ये सुनिश्चित करना कि वहां पे कोई भ्रष्टाचार नहीं हो रहा है। लेकिन Shahdol जिले में क्या हो रहा है? Shahdol जिले की अगर यदि हम बात करते हैं तो वहां आधे अधिकारियों पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप हैं। अब इनमें से यदि एक की बात करें, इनमें लोक निर्माण विभाग में पदस्थ एसडीओ मनोज मनोज दुबे की हम बात कर रहे हैं, जिसमें वो भी शामिल हैं जिन पर भ्रष्टाचार के अनगिनत मामले दर्ज हैं। इसमें एक मामला ऐसा भी है जहां इनके द्वारा प्रदान की गई राशि से 80 प्रतिशत से भी ज्यादा, मैं 80 प्रतिशत भी अब कम लग रहा है, 80 प्रतिशत से भी ज्यादा खर्च किया गया है। यानी कि इसको यदि हम समझाएं तो जो आवंटित राशि थी उससे 80 प्रतिशत ज्यादा उन्होंने खर्च किए उस निर्माण कार्य में। अब इन मामलों में जांच पड़ताल भी शुरू हुई, लेकिन हमेशा की तरह ये फाइल कमिश्नर कार्यालय में आज भी दबी पड़ी हुई है। यदि ये फाइल खुल जाए तो एसडीओ मनोज दुबे के डिमोशन को कोई रोक नहीं सकता है, लेकिन वो हो ही नहीं रहा। इसको लेकर के कमिश्नर नरेश पाल ने उपयंत्री लोक निर्माण विभाग मनोज दुबे को कारण बताते हुए नोटिस जारी किया। मनोज दुबे जी को ही एक नोटिस लिखा गया कमिश्नर द्वारा। इस नोटिस में ये कहा गया कि शंभुनाथ महाविद्यालय में केमिस्ट्री लैब एवं क्लासरूम का निर्माण कार्य की निविदा दो लाख पचास हजार के आसपास आमंत्रित किए गए थे, जिस पर से एक लाख अस्सी हजार के आसपास का, का कार्य करना था केमिस्ट्री लैब में, थोड़ा निर्माण कार्य करना था। लेकिन आपके द्वारा इस नोटिस में लिखा गया है कि उनके द्वारा किया गया कार्य चार लाख सत्तर हजार के आसपास है, और इतने पैसे कैसे लगे निर्माण कार्य में? कोई अद्भुत निर्माण कार्य तो हुआ नहीं है उस केमिस्ट्री लैब का। नोटिस में आगे ये भी कहा गया कि बिना किसी उच्च अधिकारी के कई निर्माण कार्य करवा दिए गए। यदि मान लिया जाए कि ये कार्य करवाने अति आवश्यक थे तो कार्य इसकी एक ये जो कार्य करते हैं उसकी एक्सप्लेनेशन प्रशासकीय स्वीकृत को प्राप्त करानी आवश्यक बन जाती है। इस तरीके से आपने अपनी शक्ति का सही ढंग से इस्तेमाल न कर शासकीय राशि का दुरुपयोग किया है, जिससे शासन को क्षति पहुंची है।
अब ये कमिश्नर जी ने नोटिस लिखा है दुबे जी को। जब खुद मनोज दुबे जी से इसके बारे में पूछा गया तो गौर फरमाइएगा वो क्या कहते हैं इस नोटिस पर। उन्होंने कहा कि इस नोटिस को उन्होंने प्राप्त किया, उनको प्राप्त हुआ था ये नोटिस और इसका जवाब वो दे चुके हैं और यहाँ वो कुछ कहेंगे नहीं। अब ये विषय चिंताजनक बन जाता है क्योंकि अधिकारियों का काम होता है जनता को सही रास्ते में ले जाना, ये चेक करना कि क्या सही काम हो रहा है जिले में। लेकिन जब वही इस प्रकार से व्यवहार करेंगे तो जिले में चुनौतियों का सामना लोगों को करना पड़ सकता है। धन्यवाद। आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और यदि फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।